Hello everyone, I hope you all are good. Myself Rajat Singh and welcome to Engineers Adda guys. फटाफट सभी लोग आ जाइए। Good evening to all of you. Madhumita, Shivani, Priya, Sarita, Prashant, Vindhyachal, जितने भी बच्चे आए हुए हो फटाफट सेशन में जुड़ जाओ, लाइक कर दो सेशन को। और आज आप लोग को पहले से ही पता है कि आज हम डिस्कस करने वाले हैं water valves के बारे में। इस पर्टिकुलर सेशन में जो हमारे environmental engineering का पार्ट है, जिसमें हम लोग valves के बारे में पढ़ते हैं कि valves, कौन से valves कहाँ पे यूज़ किए जाते हैं, क्या उनका स्पेसिफिकेशन होता है, कैसे दिखते हैं, वो सारी चीज़ें आज हम देखेंगे इस पर्टिकुलर लेक्चर में। तो जितने भी बच्चे हैं, जितने भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं एक ही बात कहना चाहूँगा कि ये आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी बच्चे हैं अभी फ़िलहाल में, सबसे रिक्वेस्ट है कि सेशन में लास्ट तक बने रहिएगा, जुड़े रहिएगा और एक एक करके सारा डायग्राम दिखा के आपको सारा का सारा valves, उनके टाइप्स, कहाँ पे यूज़ होते हैं, वो सारी चीज़ें आपको एक छोटे से वीडियो से समझा दूंगा। आज बहुत लंबा सेशन नहीं होगा, डेफिनेटली छोटे से सेशन में आपका पूरा का पूरा वो कवर करा दूंगा। गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग भाई रंजन, रुपेश, हिमांशी, अविनाश, प्रशांत, ब्रजेश, राहुल, सोनल, रितु, विश्वजीत, राजेश, ठीक है, सभी को गुड इवनिंग। सभी लोग आ चुके हैं, और भी कुछ लोगों को आ जाने दो, फिर सेशन को स्टार्ट करते हैं। और बच्चे, जो मैंने आपको कल बताया था ना कि ये जो मंथ एंड वाला सेशन, ये जो सेल चल रही थी यहाँ पे अड्डा के ऐप पे, जिस पे आपको डबल वैलिडिटी मिल रही थी सेम प्राइस में, किसी भी पैकेज पे डबल वैलिडिटी मिल रही है, वो अभी भी अवेलेबल है। चूँकि मंथ एंड था तो आज लास्ट डेट है, तो अभी भी फ़िलहाल अवेलेबल है, आज ख़त्म हो जाएगी कंफर्म। तो जो भी बच्चे थे जो नहीं ले पाए होंगे वो ज़रूर ले सकते हैं, अभी भी उनके पास चांस है कि उसी प्राइस में आपको हर एक पैकेज पे डबल वैलिडिटी मिल जाएगी। जो भी बच्चे चाहते होंगे पैकेज ज्वाइन करना, जो कि SSC JE foundation जो अभी स्टार्ट हो रहे हैं दो तारीख से बैच, दो दिन बाद, ये वाला बैच बहुत ही इंपॉर्टेंट उन बच्चों के लिए साबित होने वाला है जो भी बच्चे कंटिन्यूस वे में प्रिपरेशन, साथ साथ में नोट्स मेकिंग, ये सारा कुछ करना चाहते हैं, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, तो उनके लिए ये बैच बेस्ट बैच साबित होने वाला है। इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, SSC JE foundation batch. अगर आपको एक कंप्लीट सॉल्यूशन चाहिए तो आप engineering का महापैक भी ले सकते हो, जिसमें सिक्स मंथ के साथ सिक्स मंथ की वैलिडिटी, ट्वेल्व मंथ के पैकेज के साथ ट्वेल्व मंथ की वैलिडिटी मिल रही है ऑलरेडी। ज्वाइन करने के लिए कुछ नहीं करना है, बस यूज़ करिए Y two nine three code और आपको इसमें सेवेंटी एट परसेंट का डिस्काउंट ऐप के थ्रू और डबल वैलिडिटी दोनों ही मिल जाएंगे, ठीक है।
चलो बच्चे स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आई थिंक सभी लोग आ चुके हैं और सेशन में जुड़ भी चुके हैं। एनर्जी पूरी फुल दिखाई दे रही है सबकी। एक बार फटाफट सेशन को लाइक कर दो ताकि आपकी प्रेजेंस मुझे भी फील हो जाए। बच्चे जितने भी बच्चे आ चुके हो सेशन को जरूर लाइक करिए, ठीक है। ये सारे सेशन आपकी रिक्वेस्ट पे ही मैं ला रहा हूँ। जो बच्चे कल रिक्वेस्ट किया था आप लोगों ने कि वाटर वॉल्व का सर जरूर लाइए, यूपीपीसीएल के प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस कराइए, तो दोनों ही सेशन में आज आपको वाटर वॉल्व के बारे में बता देता हूं। और प्राइस बहुत नॉमिनल होगी। देवराज प्राइस पूछ रहे हो तो प्राइस आपकी लगभग लगभग तीन हज़ार के आसपास की होगी पर सब्जेक्ट की अगर बात करोगे। और इसमें अच्छी बात देखो, एक बात आपको बतानी थी मुझे, ये केवल टेक्निकल के लिए जो था फाउंडेशन बैच, इसमें नॉन टेक को भी इंक्लूड करा दिया गया है। टेक्निकल के लिए जो ये फाउंडेशन बैच था एसएससी JE 2021 का फाउंडेशन बैच, इसमें नॉन टेक्निकल के भी सब्जेक्ट आपको इंक्लूड करा दिए गए हैं, ठीक है। ठीक है, मैं क्या करूं, मेरे में ऐप नहीं है। ऐप डाउनलोड कर लीजिए, प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड कर लो, अड्डा का ऐप। और आप चाहो तो डायरेक्ट नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से भी परचेज करके आप डायरेक्ट लैपटॉप वगैरह पे भी देख सकते हो, अगर आपके पास लैपटॉप वगैरह है, अगर अच्छे आपके पास नेट कनेक्शन है तो। हाँ, पीडीएफ भी मिल जाएगी आपको, सबको पीडीएफ मिल जाएगी बच्चे, ठीक है। तो सेशन स्टार्ट करते हैं। आई थिंक सभी लोग आ चुके हो, सबको मेरी आवाज़ भी क्लियर आ रही है, ठीक है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं बिल्कुल शिवानी। और देखो यूपीपीसीएल वाला जो आप लोगों ने बोला था, मैं उसके बारे में बता दूं। जो यूपीपीसीएल का JE का JE का जो पेपर है वो मैं आपको मंडे को डिस्कस कराऊंगा, ठीक है। आज ही बता दे रहा हूं ताकि जो भी बच्चे हैं इसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस मैं आपको अच्छे कुछ क्वेश्चंस लेके आऊंगा इसके प्रीवियस ईयर में से, और उसको डिस्कस कराऊंगा, और ताकि आपको पता चले कि उसका एग्जामिनेशन का लेवल क्या होता है और उसमें किस टाइप के क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए वन बाय वन स्टार्ट करते हैं बच्चे। सबसे पहले देखो बात करेंगे हम लोग gate valve की, ठीक है। ठीक है, सबसे पहले हम बात करेंगे, हाँ बिल्कुल, रिफ्लक्स वॉल्व, प्रेशर, जितने आप लोग ये सब पढ़े हो उन सबको समझते हैं एक एक करके। नमस्ते नमस्ते अनिल, नमस्ते अनिल फ्रॉम नेपाल, ओके। देखिए यहाँ पे बच्चे gate valve, gate valve क्या होते हैं, इनका काम क्या होता है, सबसे पहले इस पे बात करते हैं, ठीक है। ठीक है, gate valve हमारे लिए gate valve क्यों क्यों इंपॉर्टेंट है, इनका काम क्या होता है। देखो दिखने में तो कुछ इस तरीके के दिखाई देते हैं, आज की डेट में जो gate valve यूज होते हैं उसमें कुछ ऑटोमेटिक भी होते हैं। जैसे यहाँ पे आपने देख रहे हो ना लीवर लगा हुआ है, इसको हम लोग रोटेट करके इसको बंद करेंगे या खोलेंगे, ठीक। इसी को हम लोग स्लूइज वॉल्व भी बोलते हैं। सबसे पहली बात ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्लूइज वॉल्व कोई अलग वॉल्व नहीं होता है, स्लूइज वॉल्व gate valve को ही बोलते हैं, याद रखना, ठीक। स्लूइज वॉल्व इसी का नाम है।
ठीक, स्लूइस वॉल्व या gate valve. इसका काम क्या होता है कोई बता सकता है मुझे? ऑब्वियस सी बात है, जैसा नाम दिखाई दे रहा है ना वैसा ही काम है, एक गेट की तरह काम कर रहा है, एक दीवार की तरह काम कर रहा है। चलो ठीक है, बात कर लेंगे अभी बीपीएससी AE और राजस्थान की भी बात कर लेंगे। अब एक ही दिन तो नहीं हो सकता ना सारी चीज़ें, वो एक एक करके होगा तो करा दूंगा मैं आपको, नेक्स्ट वीक में आपको करा दूंगा, ठीक है। तो बच्चे देखिए यहाँ पे समझिए, यहाँ पे पॉइंट जो मैं समझाना चाह रहा हूँ कि यहाँ पे ये इसका वर्किंग समझते हैं। देखो यहाँ पे एक इधर कनेक्टर लगा हुआ है, एक कनेक्टिंग एज है, एक इधर कनेक्टिंग एज है, दोनों से पाइप को क्या कर देते हैं, कनेक्ट कर देते हैं। और ये बीच में अगर वॉल्व को आपने लगा दिया है तो ये वॉल्व के पास में जो ये यहाँ पे हैंडल टाइप का दिखाई दे रहा है ना, इसमें ग्रूव्स लगे हुए हैं। ये ग्रूव्स को जब आप टाइट करते हो तो धीरे धीरे ये जो सेक्शन दिखाई दे रहा है नीचे वाला, इस सेक्शन में एक इस तरीके का बना हुआ अरेंजमेंट जो कि सॉलिड लोहे का होगा, कास्ट आयरन का एक तरह से बोल सकते हैं, कास्ट आयरन से बना होता है। तो ये क्या होता है, धीरे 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 जैसे इसको हम लोग हैंडल को टाइट करते हैं तो ये धीरे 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 क्या होता है, नीचे जाता है और फिर ढीला करते हैं तो धीरे धीरे ऊपर आता है, जिससे कि यहाँ पे फ्लो कंटिन्यूअस बना रह सके, फ्लो को हम लोग रेगुलेट कर सके, ठीक है, फ्लो को हम रेगुलेट कर सके। ऐप पे टाइमिंग देखो बेटा, ऐप पे आपकी क्लासेस विक्रम पूछ रहे हैं, ऐप पे टाइमिंग अगर महापैक के अंदर आप एडमिशन लेते हो तो सभी बैचेस की एक्सेस मिलेगी। जो बैच सुबह में चल रहा है, जो बैच ये महा, ये जो एसएससी JE फाउंडेशन बैच है, ये 12 बजे से 2 बजे तक इसकी टेक्निकल की क्लासेस होंगी, बाकी नॉन टेक्निकल की क्लासेस भी रहेंगी। तो जो भी टाइमिंग होगी किसी भी बैच में कभी भी आप जाके लाइव क्लास ले सकते हो। इसमें यही फायदा रहता है engineering के महापैक में, सारे के सारे पैकेज की एक्सेस मिल जाती है, ठीक है। ध्यान से देखो, ठीक है, ध्यान से देखिए। अब यहाँ पे जो आपके क्वेश्चंस होंगे ना लास्ट में लूंगा, अभी थोड़ा सा फोकस करते हैं यहाँ पे बच्चे, ठीक है। अब इससे फ्लो कंट्रोल हम कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे आपको इसके शेप, आपको कुछ कुछ अलग अलग शेप भी दिखाई दिए होंगे, कुछ कुछ अलग अलग शेप भी दिखाई दिए होंगे। आपने देखा होगा इसमें आपने बटरफ्लाई, बटरफ्लाई करके सुना होगा, butterfly valve ऐसा सुना होगा। वो भी उसका भी काम बिल्कुल यही है कि फ्लो को कंट्रोल करना, लेकिन वो दिखने में थोड़ा सा अलग होता है, काम वही है रेगुलेट करना। जैसे ये पानी को ब्लॉक कर दे रहा है, यहाँ पे रोक दे रहा है ताकि पानी इसके इधर ना आए, जब आपको कंट्रोल करना हो इसको खोल दो। और साथ ही साथ एक चीज और, ये जो ग्रेजुअल हैंडल को जो ओपन आप करते हो, ये धीरे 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 करके ओपन होता है, ये धीरे धीरे करके ऊपर जाता है, जिससे कि एक फायदा मिलता है। अगर अचानक से क्लोज हो जाए और अचानक से बंद हो जाए, अचानक से क्लोज हो जाए और अचानक से बंद हो जाए तो उसमें क्या प्रॉब्लम आएगी आप लोग समझ रहे हो। पानी अगर तेजी से फ्लो हो रहा है किसी पाइप में, ऐसे देखो यहाँ पे समझो, पानी बहुत तेजी से जा रहा था इस पाइप में, ठीक है, इसमें पानी बहुत तेजी से जा रहा था, आपने क्या किया, अचानक से इसको बंद किया, किसी सेक्शन पे आपने अचानक से बंद किया, तो वो क्या करेगा उसमें।
बिल्कुल अभिषेक बिल्कुल यूज़फुल है, बिल्कुल यूज़फुल है आपके महाराष्ट्र के लिए, ठीक। एनडब्ल्यूडीए के भी बैचेस चल रहे थे उसमें। अगर आपको टेक्निकल पूरे सब्जेक्ट कवर करने हैं, वो तो आपको पहले भी बता चुका हूं मैं कि ऑलमोस्ट आपके 10 से 11 सब्जेक्ट आपके एसएससी JE के या JE एग्जामिनेशन के मैं लूँगा, ठीक है। दो सब्जेक्ट आपको राहुल सर पढ़ाएंगे और पूरा का पूरा का कंप्लीट सेक्शन टेक्निकल का आपको अगर डेमो क्लासेस वगैरह देखने होंगे तो डेमो क्लासेस भी आप देख सकते हो, यूट्यूब पे भी पड़ी हुई हैं, वहाँ से भी आप सर्वेइंग हाईवे की क्लासेस देख के समझ सकते हो कि किस लेवल पे पढ़ाया जाता है, ठीक है। यहाँ पे बाकी बात कर रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हो आप लोग, water hammer, water hammer pressure जो आपका क्रिएट होता है इस सेक्शन पे, इस वाटर हैमर से बचाने के लिए, बिल्कुल देखो कुछ लोगों ने तो हैमर ही भेज दिया, अचानक से जो ज़्यादा प्रेशर अप्लाई होता है किसी सेक्शन पे, अचानक से बंद किया तो उसको वाटर हैमर प्रेशर बोलते हैं। उससे बच सकते हैं कैसे, जब इसको हम लोग ग्रेजुअली धीरे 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 करके फिट करें, टाइट करें और धीरे धीरे करके लूज करें। ऑब्वियस सी बात है कि ये वाटर हैमर प्रेशर से बचाएगा हमारे पूरे के पूरे स्ट्रक्चर को। तो जब भी आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि gate valve में वाटर हैमर प्रेशर को रिड्यूस करना हो तो क्या करेंगे, तो उसका जो gate valve में जो आपके पास हैंडल होगा, लीवर होगी, उसको हम लोग ग्रेजुअली क्लोज करेंगे, ग्रेजुअली ओपन करेंगे, अचानक से आप क्लोज नहीं करोगे, ठीक है। ये एक बेसिक चीज हो गई। इसी तरीके से यहाँ पे दिक्कत क्या होती है, यहाँ पे butterfly valve देखो, इसका अगला जो है, अगला हमारा क्या है, butterfly valve. इसमें भी क्या लिखा हुआ है, type of valve use for regulating the flow in pipeline. Pipeline के अंदर फ्लो को रेगुलेट करने के लिए इसका यूज करते हैं हम लोग butterfly valve का। और कुछ ना कुछ आपको देखने जैसा लग रहा है वैसा ही, मतलब जैसा काम उसका था, gate valve का जैसा काम था जिसको हम लोग स्लूइस वॉल्व बोल रहे थे, उसी की तरह इसका भी काम दिखाई दे रहा है ना butterfly valve का, ठीक है। ओके ओके फारूक, ठीक हो। देखो इसमें समझो पहले, यहाँ पे जो हैंडल आपको दिखाई दे रहा है, इस हैंडल से इसको क्लोज करेंगे तो ये देखो इसके पास डिस्क लगी हुई है, यहाँ पे एक, एक स्टील की डिस्क लगी हुई है। ये क्या होगी, रोटेट होके क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा, ठीक, ये बंद हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे देखो साफ साफ लिखा हुआ है, this is use to stop, regulate and start the flow. Flow को रोकने, रेगुलेट करने या कम ज्यादा करने या फिर स्टार्ट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। ये क्या करेगा, जब घूमेगा तो पूरी तरीके से बंद कर देगा ना। अच्छा ये बताओ आप में से वाटर हैमर का एक्शन ये पिछले वाले वॉल्व में ज्यादा देखने को मिलेगा, gate valve में, या इसमें ज्यादा का देखने को मिलेगा, butterfly valve में? वाटर हैमर एक्शन किसमें ज्यादा आपको देखने को मिलेगा, बस सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा हूं, butterfly valve में या फिर इस gate valve में?
बिल्कुल अगर हम बात करें, बिल्कुल अगर हम बात करें वाटर हैमर प्रेशर देखने को ज़्यादा किसमें मिलेगा तो वो हमारा butterfly valve में देखने को मिलेगा, ठीक है। हाँ, घर में ही ऑब्वियस ही बात है वारू, घर, घरों में ही यूज़ होते हैं ये, घरों में ही यूज़ होते हैं, पंप्स वगैरह जहाँ लगे होते हैं वहाँ भी यूज़ होते हैं, मोटर वगैरह के पास check valve वगैरह देखा होगा आपने। अभी चलिए अभी आपको सारी एक एक चीज़ें दिखाऊंगा फिगर। तो ये आपको ऑब्वियस ही बात है कि इसमें वाटर हैमर एक्शन इसमें ज़्यादा देखने को मिलेगा, ठीक। इसका भी काम क्या है, to regulate the flow of water, flow of water को रेगुलेट करना, ठीक है, रेगुलेट करना इसका भी काम होता है butterfly valve का। अगला जो है हमारे पास ग्लोब वॉल्व। ग्लोब वॉल्व कुछ इस तरीके का अरेंजमेंट आपको दिखाई देता है। यहाँ पे नीचे से वाटर इस तरीके से आके यहाँ से ओपन होता है, एक यहाँ पे अंदर का अरेंजमेंट अगर मैं बनाऊं अगर यहाँ पे, तो कुछ इस तरीके से अरेंजमेंट होता है, ठीक। तो वाटर जो आएगा, वाटर जो आएगा, ये जो कैप है, ये कैप जो होता है यहाँ पे, इसको हम लोग रेगुलेट करते हैं इस हैंडल की तरफ से। ये जो ऊपर है, ऊपर इसके पास ऊपर हैंडल लगा हुआ है, इससे, इससे हम रोटेट करके क्या करते हैं, इस कैप को ओपन करते हैं और क्लोज करते हैं, ठीक है। तो इसमें से वाटर इस तरीके से आके इस तरीके से चला जाता है। ग्लोब वॉल का भी यूज होता है केवल और केवल रेगुलेट करना वाटर के फ्लो को, वाटर के फ्लो को रेगुलेट करना। मतलब कुल मिला के आपके पास अभी तीन वॉल जो पढ़े उनका केवल काम इतना है कि वाटर के फ्लो को रेगुलेट करना, अलाउ करना, कभी कभी उसको रोकना, ये हमारा काम होगा। यहाँ पे भी इसका भी वर्क यही है, type of valve use to regulating the flow in a pipeline. Pipeline के अंदर फ्लो को रेगुलेट करने के लिए यूज करते हैं ग्लोब वॉल का भी। और ऐसा ही butterfly valve था, और ऐसा ही हमारा लगभग लगभग सेम मैकेनिज्म पे बेस्ड था हमारे पास gate valve, ठीक है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे जितने भी आपने अभी अभी पॉइंट्स लिखे, ठीक है, R S M S S B Rajasthan JE में ऑब्वियस सी बात है बेटा, देखो ये टॉपिक जो है ये आपका environmental engineering का टॉपिक है। valves जिसमें हम लोग पढ़ते हैं पाइप्स के बाद, pipes, types of different types of pipe, distribution system आप पढ़ते होंगे, उसके बाद हम लोग valves पढ़ते हैं। और ये valves आपके JE एग्जामिनेशन में तो खूब पूछे गए हैं। आप प्रीवियस ईयर के पेपर्स देखोगे तो उसमें आपको देख, देखने को मिलेगा कि खूब कई बार पूछे गए हैं, ये वॉल्व कहाँ पे लगता है, कहाँ पे यूज़ किया जाता है, ठीक। अब ये तो केवल बताया कि ये इसका यूज़ क्या है, अब इसको किस पोजीशन पे लगाते हैं ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आपने ये पहला लिखा gate valve, अब gate valve कहाँ पे लगाया जाता है ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी एक फिगर के माध्यम से हम समझते हैं। देखो ध्यान से, सपोज करो वाटर की सप्लाई कर रहे हो, वाटर की सप्लाई कर रहे हो आप इस तरीके से, यहाँ पे आपके पास एक टैंक था, यहाँ पे एक टैंक था सपोज किया आपने, और इस टैंक से पानी को आप सप्लाई कर रहे हो, पानी को इस तरीके से सप्लाई कर रहे हो। यहाँ पे पाइप इस तरीके से बना दिया मैंने, ठीक। थोड़ा सा बड़ा पाइप बन गया ना, थोड़ा सा छोटा बनाते हैं यार, है ना। देखो ध्यान से, थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ इसको।
दिख रहा होगा, आई होप आप सभी को दिख रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए, ठीक है, देखो यहाँ पे अब इसकी पोजीशन अगर हमें लगानी होगी तो अगर इस पोजीशन पे, अगर इस पोजीशन पे इसको बोलते हैं हम लोग समिट, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, समिट। समिट मतलब शिखर, इसके टॉप पॉइंट पे यहाँ पे अगर हमने लगा दिया कौन सा, gate valve, gate valve, तो वो क्या करेगा, इस पानी को रेगुलेट तो करेगा ही करेगा, साथ साथ में एक अच्छी बात ये हो जाती है, ध्यान से सुनना, एक अच्छी बात यहाँ पे ये देखने को मिलती है कि वाटर को तो यहाँ से ये अलाउ करवाएगा, जब पानी का फ्लो यहाँ इधर कराना होगा समिट पॉइंट पे तो इसको अलाउ करेगा ही करेगा। और इसके साथ एक पॉइंट ये भी लिखा जाता है कि ये समिट पोजीशन पे तो लगाया जाता है, लेकिन वहां पे क्यों लगाया जाता है, क्योंकि वहां पे प्रेशर क्या होता है, बहुत कम होता है, प्रेशर लो होता है, लो प्रेशर की वजह से उस पॉइंट पे इसको हम लोग लगाते हैं। वाटर का प्रेशर लो होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो इसको पूछेगा अगर आपसे एग्जाम में कि कहाँ पे लगाते हैं, तो इसको लगाते हैं समिट पॉइंट पे, समिट ऑफ द कर्व पे, पाइपलाइन में जो समिट पॉइंट बनेगा उस पर हम लोग इसको लगाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसका यूज आपको समझ में आ गया, यहाँ पे लगाते हैं। अब ऑब्वियस सी बात है, कुछ लोग सोचेंगे कि सर यहाँ पे लगाओगे तो कुछ प्रॉब्लम भी तो हो सकती है। प्रॉब्लम जैसे कि कभी कभार अचानक से आप बंद कर दोगे, यहाँ से अचानक से आप इसको बंद कर देंगे तो इधर वाला पानी जब निकलेगा तो इधर वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा, है ना, वैक्यूम क्रिएट हो सकता है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि अभी पानी फ्लो नहीं हो रहा है तो इसके या इधर क्या हो जाए, उस समिट पॉइंट पे, टॉप पॉइंट पे एयर क्रिएट हो जाए, एयर क्रिएट हो जाए तो एयर क्रिएट होने की वजह से जैसे इसको क्लोज किया आपने तो क्या होगा, यहाँ पे एयर कुछ क्रिएट हो जाए, इसको बंद किया तो इधर एयर कुछ क्रिएट हो जाए जिसकी वजह से पानी का फ्लो नहीं हो पा रहा है इसमें, उस प्रेशर की वजह से इसमें एयर भर जाएगी तो उस प्रेशर की वजह से नहीं फ्लो हो पा रहा है। या फिर ऐसा बोल सकते हो कि इधर वाला पानी जब इसको बंद किया तो इधर वाला पानी जब निकला होगा तो निकलने के बाद यहाँ पे वैक्यूम क्रिएट हो जाए जिसकी वजह से पाइप आपका क्या हो जाए, बर्स्ट हो जाए। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, इस लो प्रेशर वाले जोन पे जब देखते हैं कि इसको बंद करने के बाद कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो उसके लिए कुछ और भी वॉल्व यूज किए जाते हैं, इसके आगे और इसके पीछे। मतलब यहाँ पे दो सेक्शन यहाँ बना दे रहा हूँ, एक सेक्शन ये बना रहा हूँ यहाँ पे ध्यान से देखना, और एक सेक्शन ये। इन दोनों सेक्शन पे कुछ अलग टाइप के valves यूज करेंगे, अभी आगे उसको देखेंगे कौन कौन से valves यूज करके हम लोग अपने काम को थोड़ा सा और आसान बना लेंगे, थोड़ा सा और ईजी कर लेंगे, ठीक है। देखिए ये तो आपने ग्लोब और बटरफ्लाई तो देख लिया। इसके बाद हम लोग एयर वॉल्व के बारे में बात करेंगे। एयर वॉल्व, ठीक है, जैसा नाम है वैसा ही काम भी है। एयर वॉल्व अगर सिंपल लिखा हुआ आता है आपको तो एयर वॉल्व के तो वैसे तो देखो दो टाइप होते हैं, लेकिन अगर एयर वॉल्व केवल लिखा हुआ आ रहा है तो आपको एयर रिलीफ वॉल्व ही समझना है, एयर रिलीफ वॉल्व ही समझना है, एयर रिलीफ वॉल्व, ठीक है। यहाँ पे लिख दे रहा हूँ ऊपर भी, एयर।
Relief valve. Air relief valve का काम क्या होता है बच्चे? देखो देखने में तो इस तरीके से दिखाई देता है, यहाँ पे एक टॉप पॉइंट से यहाँ से एयर को हम लोग निकाल, नाम से ही पता चल रहा है कि एयर को रिलीज करेगा, ये एयर को रिलीज करेगा। जो एयर एक्यूमुलेट होगी समिट पॉइंट पे, जो समिट पॉइंट पे एयर इकट्ठा होगी, ठीक, यहाँ पे देखो बच्चे, यहाँ पे देखो, जो एयर एक्यूमुलेट होगी कहाँ पे? समिट पॉइंट पे, समिट पॉइंट पे। इसीलिए उस एयर को निकालने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं? एयर रिलीफ वॉल का यूज करते हैं to release the accumulated air. ठीक है, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है air accumulated at summit point, that's why air relief valve is provided at summit to release the accumulated air. उस एयर को निकालने के लिए एयर रिलीफ वॉल यूज करते हैं हम लोग। अब कहाँ यूज करेंगे? यहाँ पे जो पॉइंट हमने बता रहे थे यहाँ पे, यहीं पे बना देता हूँ, यहाँ पे देखिए नीचे बना देता हूँ। ये जैसे समिट पॉइंट है यहाँ पे, इस तरीके से, इस तरीके से समिट पॉइंट पे एक मान लो हमने यहाँ पे बीच में gate valve लगा दिया था, यहाँ पे gate valve लगाया था। इसके ठीक पहले, इसके ठीक पहले हमने क्या किया, एयर रिलीफ वॉल लगा दिया। यहाँ पे कौन सा वॉल लगा दिया हमने? एयर रिलीफ वॉल। और ये कौन सा वॉल था? ये हमारा था gate valve, gate valve. तो एयर रिलीफ वॉल क्या करेगा, जो एक्सेस एयर जो वहां पे इकट्ठा हो रही है, जिसकी वजह से फ्लो कभी-कभी रुक जा रहा है, फ्लो पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, उसलिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एयर रिलीफ वॉल लगा देते हैं बच्चे, ताकि एयर वहां से क्या हो जाए, निकल जाए और फ्लो आसानी से पॉसिबल हो सके। अब इसी एयर वॉल में ही एक और एक, एक इसका टाइप है जिसको बोलते हैं, ये तो एयर रिलीफ कर रहा था, और दूसरा है हमारा air inlet, air inlet valve. Air inlet नाम से क्या पता चल रहा है, नाम से ही पता चल रहा है एयर इनलेट से कि हमारे ऐसी वॉल्व है जिसमें एयर इंटर कर रही है, एयर अंदर आ रही है, ठीक है, एयर इनलेट वॉल्व बोलेंगे उसको, एयर इनलेट वॉल्व। कब लगाएंगे? जैसे मान लो कि हमने इसको क्लोज करा, gate valve को, gate valve को क्लोज करा, ये सारे के सारे समिट पॉइंट पे लगाए जाते हैं। देखो इसको भी एयर रिलीफ वॉल्व को भी समिट पे लगाया गया है, gate valve को भी समिट पे लगाया गया है, और इसके बाद, ठीक है, करण पूछ रहे हैं कि सर अगर कोर्स पसंद नहीं आए तो पैसे रिफंड हो जाएंगे। <laughs> ये तो वही बात हो गई ना करण कि सारा नॉलेज भी ले लिया और मुझे पसंद नहीं आया, पैसे रिफंड का, ऐसा कोई पॉलिसी नहीं होती, ठीक है बेटा। ये कोई उसकी दुकान थोड़ी ना कपड़े वाले की, कपड़े देखा ऐसे देखा एक बार में और आपने पसंद किया नहीं आया। आपको क्लासेस इसीलिए यूट्यूब पे प्रोवाइड कराई जाती हैं, यूट्यूब पे कुछ क्लासेस इसीलिए प्रोवाइड कराई गई हैं कि उन क्लासेस को देख के आप जज कर सकते हो, आप समझ सकते हो। अगर आप कैपेबल हो, उतना समझ पा रहे हो, आपको समझ में आ रही हैं सारी चीज़ें, तो definitely you should go and join. Otherwise आपके पास और भी ऑप्शंस हैं, है ना। तो ठीक है, इस बात को समझिए।
कंटेंट आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे अब अगली बात करते हैं हम लोग, एयर रिलीफ वॉल्व जो हमने यूज़ करा gate valve से पहले, इसके बाद हम लोग एक वॉल्व लगाएंगे यहाँ पे, इसको हम लोग बोलते हैं air inlet valve, air inlet valve, ठीक है। Air inlet valve, air inlet valve कहाँ पे यूज करेंगे? जस्ट समिट पॉइंट पे, लेकिन gate valve के बाद, इस तरीके से यहाँ पे यूज करते हैं। <laughs> बिल्कुल सही कह रहे हो बच्चे आप लोग, ये फ्लिपकार्ट है अमेजन नहीं है। देखिए यहाँ पे समझिए, खैर मैं जानता हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट तो यहाँ पे क्लास के ही स्टूडेंट हैं जो पढ़ रहे हैं, उनसे भी आप पूछ सकते हो, कंसर्न कर सकते हो कि कितना अंडरस्टैंडिंग क्लास अंडरस्टेबल होती है, कितनी समझ में आती है, कितनी नॉलेजेबल होती है, कितना वहाँ से हम लोग कंटेंट को यूज़ कर सकते हैं, यूटिलाइज कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप लोग आपस में भी डिस्कस कर सकते हो, टेलीग्राम ग्रुप भी है, ठीक है। <laughs> यहाँ पे देखो बच्चे, समझो, यहाँ पे, यहाँ पे हमने क्या किया, gate valve लगाया। अब gate valve के ठीक बाद, इसके ठीक बाद हमने क्या किया करा, यहाँ पे इस पोजीशन पे हमने क्या करा, इस पोजीशन पे हमने एयर इनलेट वॉल्व लगाया। क्यों? क्योंकि जैसे ही gate valve आप क्लोज करते हो, क्लोज करने के बाद जो वाटर होगा, जो इधर का वाटर होगा, वो वाटर जब निकलता है तो उसके अंदर वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा, वैक्यूम से प्रेशर वहां बढ़ जाएगा, उस प्रेशर बढ़ने की वजह से पाइप की बर्स्टिंग हो सकती है, पाइप आपका फट सकता है। उस पाइप के फटने को बचाने के लिए क्या करते हैं, यहाँ पे एयर इनलेट वॉल्व लगा देते हैं। ये कौन सा वॉल्व है? Air inlet valve. Air inlet valve से फायदा क्या होगा? एयर इनलेट वॉल्व लगाने से फायदा ये होगा कि जब यहाँ से पानी निकलेगा तो यहाँ से अगर एयर की रिक्वायरमेंट होगी, एयर के एंट्री की रिक्वायरमेंट होगी, तो इस वॉल्व के थ्रू एयर अंदर आ जाएगी आसानी से, ठीक है, ठीक है। चलिए, क्या क्या पढ़वाओगे? करंट अफेयर की तो क्लासेस ही लग रही हैं, करंट अफेयर भी मुझसे ही पढ़वा लो। करंट अफेयर तो देखो बहुत सारे टीचर अड्डा पे बहुत अच्छे अच्छे टीचर टीचर्स हैं जो आपको यूट्यूब पे भी करंट अफेयर की क्लासेस लेते हैं। आशीष सर हैं, आशीष सर की क्लासेस देख सकते हैं, लाखों बच्चे रोज़ देखते हैं उनकी क्लासेस, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या है, air inlet valve. Air inlet valve में एयर आके इसको क्या करेगा, बचा लेगा पाइप की बस्टिंग वगैरह से। अगले वॉल्व पे पहुंचते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं स्कॉर वॉल्व। इसके अलग अलग नाम है, कहीं कहीं आप ब्लो ऑफ वॉल्व या फिर ड्रेन ऑफ वॉल्व ये सब नाम रखते हैं। हम लोग स्कॉर वॉल्व बोलते हैं इसको, ब्लो ऑफ वॉल्व भी बोलते हैं, ड्रेन वॉल्व भी बोलते हैं, ड्रेन ऑफ वॉल्व भी बोलते हैं, ठीक है। अब इसको लोकेट कहाँ करते हैं, इसको लोकेट करते हैं लोअर पॉइंट पे। ऑब्वियस सी बात है कि जहां पे हम लोग स्कॉर वॉल्व या ड्रेन ऑफ वॉल्व या ब्लो ऑफ वॉल्व बोल रहे हैं, मतलब पानी को निकालना है, ड्रेनेज को निकालना है, ठीक, उन सब चीज़ों को हमें निकालना है। निकालने के लिए यूज करेंगे जिस वॉल्व को हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग, बेटा अपडेट तो रहा करो, यहाँ पे सिविल मैं ही पढ़ाता हूँ बस, ठीक है, अभी फ़िलहाल में, ठीक है। जो भी आपके दिमाग के फितूर है ना वो सब एकदम लास्ट में पूछ लेना, सब डिस्कस कर दूंगा, अभी क्लास चल जाने दीजिए, ठीक है। और एक ही कमेंट को पांच बार नहीं लिखने की जरूरत है, एक बार भी लिखते हो तो मुझे दिख जाती हैं, ठीक है। सुग्रीव पूछ रहे हैं सर समिट पॉइंट क्या होता है? समिट पॉइंट शिखर जिसको बोलते हैं, टॉप पॉइंट, जहां पे प्रेशर क्या हो, कम हो। जैसे ये पाइप इस तरीके से जा रही है, इस पॉइंट को समिट पॉइंट बोलेंगे, और ये क्या है हमारा बॉटम पॉइंट, वैली जहां फॉर्म हो रही है ये बॉटम पॉइंट है, लोएस्ट पॉइंट है, ठीक है। तो यहाँ पे scour valves are located at low point. Low point मतलब कहाँ पे लोकेट किया जाएगा? सपोज करो इस तरीके से आपने पाइप है आपके पास, इस तरीके से पाइप है, तो यहाँ पे निचले पॉइंट पे इसको लोकेट किया जाएगा, बॉटम मोस्ट पॉइंट पे। यहाँ पे इस पॉइंट पे हम लोग क्या करेंगे, लोकेट करेंगे किसको, स्कॉर वॉल्व या फिर ड्रेन ऑफ वॉल्व या फिर ब्लो ऑफ वॉल्व को, ठीक। I hope आप लोग को दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा होगा थोड़ा सा साइड में कर देता हूँ इसको ताकि आप लोग को दिखाई दे ये, ठीक है। इस लोएस्ट पॉइंट पे यहाँ पे प्रेशर तो ज़्यादा होता है, लेकिन इसका यूज़ क्या होता है, क्यों यूज़ करते हैं, ठीक है, ठीक है, इसको क्यों यूज़ करते हैं, इसको यहाँ पे क्यों यूज़ करते हैं, इसलिए यूज़ करते हैं कि कई बार ऐसा भी होता है कि हमारे पास इन पाइप्स वगैरह के रिपेयर एंड मेंटेनेंस की आवश्यकता होती है, जो पाइप्स यूज़ कर रहे हैं उनके रिपेयर एंड मेंटेनेंस की आवश्यकता होती है, जिसकी वजह से इसमें रिपेयरिंग करना होगा तो इसके अंदर जो पानी इकट्ठा होगा उसको आपको क्या करना होगा, निकालना होगा। उस पानी को निकालने के लिए यहाँ पे क्या करते हैं, इस वॉल्व को लगा के यहाँ से पानी को हम लोग क्या करते हैं, एग्जिट, नीचे निकाल देते हैं स्कॉर वॉल्व की मदद से, या फिर पानी बोल सकते हो, या फिर कोई सेडिमेंट वगैरह इकट्ठा हो गए हैं, नीचे स्कोरिंग हो रही है, जमा हो रहे हैं, तो वहां से आप आसानी से इसको क्या कर सकते हो, पूरा का पूरा पाइप को साफ कर सकते हो, खाली कर सकते हो, ठीक है। तो इसलिए यूज करते हैं लोअर पॉइंट पे स्कॉर वॉल्व को, ठीक है। जनरली यूज करते हैं, जनरली यूज करते हैं हम लोग रिपेयर एंड मेंटेनेंस के टाइम पे, ठीक है। जब भी आपको सिस्टम को रिपेयर करना होगा, मेंटेनेंस की रिक्वायरमेंट होगी, वहां पे हम लोग यूज करते हैं स्कॉर वॉल्व को, जिसकी मदद से हम लोग पूरे के पूरे पानी को निकाल के क्लीन कर लेते हैं, ठीक है, ओके। चलिए, तो ये हो गया हमारा स्कॉर वॉल्व, जिसको हम लोग ब्लो ऑफ और ड्रेन ऑफ वॉल्व बोलते हैं, बिल्कुल ड्रेन आउट के लिए। अब अगला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि आप लोगों ने घरों में भी देखा होगा, ये आप लोगों ने घरों में देखा होगा, check valve और रिफ्लक्स वॉल्व जिसको बोलते हैं। ये check valve मैक्सिमम लोगों के घरों में होगा, अगर नहीं देखा होगा तो एक बार देखना। check valve और रिफ्लक्स वॉल्व।
अब इसमें कुछ खासियत है, कुछ एक दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसके। सबसे पहला बात कि इसको हम लोग चेक वॉल्व, रिफ्लक्स वॉल्व तो बोलते ही हैं। देखो लिखा हुआ है reflux valve is commonly known as check valve and non return valve. इसको कॉमनली साधारण तौर पे घर में चेक वॉल्व बोला जाता है और चक वॉल्व, चक वॉल्व भी बोलते हैं लोग जो जो यूज टू हो जाते हैं, लेकिन इसका एक्चुअल नेम है चेक वॉल्व। अब यहाँ पे इसको नॉन रिटर्न वॉल्व इसलिए बोला जाता है, नॉन रिटर्निंग वॉल्व इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें फ्लो की डायरेक्शन केवल वन डायरेक्शन में होती है, यूनिडायरेक्शनल फ्लो, एक ही डायरेक्शन में पानी का फ्लो होगा, ठीक, पानी का फ्लो केवल एक ही डायरेक्शन में होगा, अलाउ करता है। मोटर पंप्स वगैरह जो लगे रहते हैं ना घरों में, जो पंप्स लगे होते हैं उन पंप्स में भी ये आगे लगाया जाता है, ठीक। क्यों लगाया जाता है इसका रीज़न आपको बताता हूँ। सपोज करो यहाँ पे आपके पास मोटर या पंप लगा हुआ है जो पानी को क्या कर रहा है, भेज रहा है ऊपर टंकी तक चढ़ा रहा है। यहाँ पे आपने अगर चेक वॉल्व लगा दिया, इस पर्टिकुलर पोजीशन पे आपने चेक वॉल्व लगा दिया, चेक वॉल्व लगाने से फ़ायदा क्या होगा कि जो अगर पानी ऊपर ये मोटर पंप भेज रहा है, ये पंप ऊपर पानी को भेज रहा है तो पानी तो जा रहा है आसानी से, प्रेशर से इसको अलाउ कर रहा है, ये वन डायरेक्शन मूवमेंट अलाउ कर रहा है। लेकिन जैसे पंप को ऑफ करते हो आप, ठीक है, जैसे ही पंप को ऑफ करते हो वो क्या होता है, ये पानी जो है बैकफ्लो होके इस पंप के अंदर ना जाए, जिससे कि पंप आपका खराब ना हो जाए, उसको बचाने के लिए इसमें इस तरीके से मैकेनिज्म बनाई जाती है कि इसमें यूनिडायरेक्शनल मूवमेंट होता है। अब लोग सोचेंगे कैसे ऐसा कैसे बना दिया जाता है, तो आप देखो इसमें कोई इलेक्ट्रिसिटी पे वर्क नहीं होता है, सिंपल सा मैकेनिज्म है, आपको समझाता हूँ। यहाँ पे एक फिगर से दिखाता हूँ, आप लोगों को समझ में आ जाएगा। सपोज करो इस तरीके का एक अरेंजमेंट है, इस तरीके का एक अरेंजमेंट है जिसमें पानी फ्लो हो रहा है, इस इस पर्टिकुलर अरेंजमेंट में पानी फ्लो हो रहा है और यहाँ पे एक लगा हुआ है प्लेट, इस तरीके से इससे ज्वाइन है, और ये प्लेट जो है कैसा है, ये प्लेट इसकी लेंथ इस तरीके से कुछ लॉन्ग लेंथ का है, ये इस तरीके से मान लो ऐसा, और यहाँ पे ये क्या है, हिंज्ड है, इस पॉइंट पे ये क्या है, हिंज्ड है, हिंज लगा हुआ है, ठीक। अब जब इस सेक्शन से पानी आएगा, जैसे पानी इस सेक्शन से आएगा इस तरीके से, मान लो वॉल्व इस तरीके से बना हुआ है, यहाँ से पानी ऊपर जा रहा है, ठीक है। अब इधर से जब वाटर आ रहा होगा इस डायरेक्शन से, दिखाई दे रहा है ना आई होप आप लोग को, जब यहाँ से पानी इधर से आ रहा होगा तो ये पानी आ रहा होगा तो ये क्या होगा, प्लेट ओपन हो जाएगी, खुल जाएगी, और यहाँ से पानी आसानी से क्या होने लगेगा, फ्लो होने लगेगा, पानी जाने लगेगा। लेकिन जब ये पानी ऊपर वाला, जब इसको बंद कर दोगे मोटर को, जब पानी ऊपर वाला जब इधर आने की कोशिश करेगा तो ये प्लेट क्या हो जाएगी, बंद हो जाएगी। फिर ये प्लेट जो खुली हुई प्लेट रहेगी इस तरीके से, यहाँ से पानी जा रहा था, ये खुली हुई थी प्लेट, ठीक। लेकिन जैसे ही ऊपर से पानी गिरना स्टार्ट हुआ, ऊपर से पानी गिरना स्टार्ट होगा, क्या होगा, ये प्लेट क्या हो जाएगी, बंद हो जाएगी। अब ये पानी को आने से क्या करेगी, रोक देगी। तो केवल और केवल ये क्या है, यूनिडायरेक्शनल है।
ठीक है, ये केवल और केवल यूनिडायरेक्शन है। रुद्र प्रताप पूछ रहे हैं DFCCIL test series and exam date. Exam date Rudra आपको पता है October and November tentative date है। अक्टूबर नवंबर के लिए आप प्रिपेयर रहिए। टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, आपके महापैक के अंदर ऑलरेडी इंक्लूड कर दी गई है। जिन बच्चों को नहीं पता होगा वो अब जान ले कि उनको इसको इंक्लूड कर दिया गया है। ठीक है, तो ये आपको पूरा मैकेनिज्म इसका समझ में आया ना। हिंज के अबाउट ये रोटेट करेगा और यहाँ पे जब पानी वापस बैकफ्लो करेगा तो ये बंद कर लेगा अपने आप को, इसीलिए इसको बोलते हैं क्या, non returning valve, non return valve, इसीलिए इसका नाम रखा गया है। यहाँ पे एक पॉइंट पढ़ लीजिए, reflux valve is design to prevent the water and sewerage from flowing back into the private properties. Generally घरों में अगर देखोगे, घरों में बात करें अगर, तो जो सप्लाई वाला पाइपलाइन होती है ना, सप्लाई वाली पाइपलाइन जो पानी की सप्लाई के लिए घरों में जो आती है बाहर से म्यूनिसिपैलिटी वाली, जो कहीं कहीं देखा होगा विलेज वगैरह में भी और शहरों में भी कहीं लगवाए होंगे लोग, तो तो वहाँ पे क्या होता है कि जो पाइपलाइन आती है उस सप्लाई वाली पाइपलाइन, तो उसमें जो पानी आता है वो पानी जो सप्लाई करती है उसमें लोग जनरली चेक वॉल्व ही लगवाते हैं। चेक वॉल्व इसलिए लगवाते हैं कि जब बाहर से सप्लाई का पानी आए तो वो क्या करे, अलाउ कर ले। जैसे मान लो आपने ऊपर क्या करा, पानी की टंकी ऐसे इस तरीके से लगा दिया। समझा रहा हूँ एक एक चीज़ एग्जांपल इसलिए बता रहा हूँ कि आपके दिमाग में ये पूरी तरीके से बैठ जाए, कभी कंफ्यूजन ना हो। ठीक है, रिफ्लक्स वॉल्व करके बार बार पूछा जाता है। देखिए यहाँ पे ये एक टैंक है, सपोज करो ये टैंक है और इसमें से पानी की पाइप इस तरीके से जा रही थी और ये सप्लाई वाला वाटर का पाइपलाइन था, इस तरीके से आ रहा था। अगर सपोज करो ये सप्लाई वाली वाटर जो पाइपलाइन आ रही है, यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, चेक वॉल लगा दिया। ये क्या है, चेक वॉल लगा दिया यहाँ पे हमने। तो अब क्या होगा, इसमें पानी जो होगा एंट्रेंस तो हो जाएगा पानी का, पानी जब आएगा प्रेशर से तो आपकी टंकी में पानी भर गया। अब जब सप्लाई बंद हो जाए, जब वाटर की सप्लाई बंद कर दी जाए, तो ऐसा तो आप लोग सोचोगे ना कि सर वाटर की सप्लाई अगर आप बंद कर दो तो क्या होगा, वाटर की सप्लाई हमारे पूरे टंकी का पानी चला जाए गवर्नमेंट के पास, तो ये गलत बात है ना। आप ऐसा तो चाहोगे नहीं, कोई ऐसा चाहेगा क्या कि आपके जो वाटर वाटर है, जो आपके यहाँ एरिया में वाटर है वो पूरा का पूरा लेते चली जाए गवर्नमेंट, ऐसा नहीं चाहोगे ना। तो ये देखो आपको दिखाई दे रहा होगा, अभी इधर थोड़ा शिफ्ट कर दिया मैंने। तो यहाँ पे इसीलिए यहाँ पे चेक वॉल्व लगाया जाता है। और चेक वॉल्व लगाने से क्या फ़ायदा है कि जब पानी इसमें से सप्लाई बंद हो गई तो ये पानी वापस नहीं जाएगा। ठीक है, ये पानी वापस नहीं जाएगा। ठीक है, चलिए, तो ये आपके पास जो है ये आपने पढ़ लिया यहाँ पे चेक वॉल और रिफ्लक्स वॉल को। तो ये कुछ वॉल्स थे जो आपके यूज़ किए जाते हैं, हम लोग यूज़ करते हैं फ्रिक्वेंटली।
इरिगेशन में और आपके वाटर सप्लाई में और Environmental Engineering में पढ़ते हैं इसको हम लोग। तो पाइप्स वगैरह के लिए अलग से पढ़ते हैं, पाइप्स कितने टाइप की पाइप्स होती हैं, कौन-कौन सी पाइप्स होती हैं, लेकिन वॉल्स जनरली हमें वॉल्स से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये कुछ वॉल्स के एग्जाम्पल थे जो आपके एग्जामिनेशन में इससे क्वेश्चंस आते हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि कौन-कौन से टाइप के वॉल्व होते हैं और किस तरीके से उनको यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो these are the types of valves जिनको हम लोग यूज़ करते हैं स्पेसिफिक लोकेशन पे, जो मैंने आपको बताया कि कहाँ पे बॉटम पे कौन सा यूज़ किया जाएगा, जैसे स्कॉर वॉल है या फिर आपके ब्लो ऑफ वॉल है या फिर ड्रेन ऑफ वॉल है, तो वो यूज़ किया जाएगा बॉटम पॉइंट पे, लोवेस्ट पॉइंट पे जहाँ प्रेशर ज़्यादा होता है। और समिट पॉइंट पे जहाँ पे प्रेशर कम होता है वहाँ पे एयर इनलेट वॉल्व यूज़ करते हैं, एयर वॉल्व यूज़ करते हैं, gate valve यूज़ करते हैं। तो ये सारे ग्लोब वॉल्व यूज़ करते हैं, बटरफ्लाई और gate valve, इन सबको यहाँ पे यूज़ करते हैं और सबका अलग अलग वर्क हमने देखा। यही छोटे छोटे क्वेश्चन इससे आपको देखने को मिलते हैं। प्रेशर रिलीफ वॉल्व वगैरह भी एयर valves का ही काम होता है, एयर valves की तरह ही वर्क करते हैं, जिसमें से प्रेशर को रिड्यूस करना या बढ़ाना, इस तरीके से हम लोग यूज़ करते हैं। हाँ, रोज़ क्लास चलती है। अब क्लासेस को लेके जिनके भी डाउट्स हैं ना उनको क्लियर कर देता हूँ। देखो बच्चे, यहाँ पे आपको बता देता हूँ, जो भी पूछ रहे हैं डाउट वगैरह, छोटे मोटे डाउट्स हैं जिनको बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ जो लोग पूछ रहे हैं। JE के लिए जितने भी बच्चे हैं जो JE की प्रिपरेशन कर रहे हैं, JE एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे दुनिया का कोई सा भी JE का एग्जामिनेशन हो, सबसे पहली बात ध्यान से सुनिए, civil engineering से रिलेटेड, civil engineering से रिलेटेड कोई सा भी आप एग्जामिनेशन देने जाते हो, उसमें जो सिलेबस आता है वो ऑलमोस्ट जो तेरह सब्जेक्ट हैं जो आपके हर एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, थर्टीन सब्जेक्ट, जिसमें आपका SOM, FM, soil, RCC, building material, estimation and costing, hydrology, irrigation, surveying, steel structure, structure, ठीक, ये सारे के सारे सब्जेक्ट जो हैं, ये पूरा का पूरा पोर्शन, और एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग ऑलरेडी बता दिया था, सीपीएम एंड पर्ट एक छोटा सब्जेक्ट, तो ये पूरा का पूरा पोर्शन इसमें इस बैच में कराया जाएगा, इस बैच में। इसीलिए इस बैच में प्रॉपर टाइम अलॉट करके इस बैच का टाइम रख दिया गया है सिक्स मंथ का। सिक्स मंथ में जिसको भी प्रिपरेशन अपनी कंप्लीट करनी है, प्रॉपर एक टाइम देना है एक बार एटलीस्ट, वो ज़रूर मैं बोलूँगा कि ज़रूर ज्वाइन करिए इस पर्टिकुलर बैच को, ठीक। हो सकता है कि एक आध सब्जेक्ट किसी एग्जामिनेशन के, किसी एग्जामिनेशन के एक आध सब्जेक्ट एक्स्ट्रा आ जाए तो वो आप कभी भी कवर कर सकते हो, लेकिन मोस्ट ऑफ द सब्जेक्ट इस बैच में प्रॉपर तरीके से कन्फर्म आपके कंप्लीट होंगे, इसलिए बैच आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, जितने भी बच्चे हैं, जितने भी बच्चे हैं, ठीक है। और क्लासेस की टाइमिंग पूछ रहे हो तो यूट्यूब पे मेरी क्लासेस की टाइमिंग बच्चे, जो कि मेरी फ्री फ्री की क्लास यहाँ पे समझ सकते हो, यूट्यूब की क्लास डेली।
छः बजे से होती है, सिक्स पी एम, ठीक। छः बजे से मैं क्लास लेता हूँ यहाँ पे, डेली कुछ ना कुछ सेशन लेके आता हूँ छः बजे, ठीक है। डेली क्लास चलती है एक्सेप्ट संडे, संडे के अलावा, ठीक है। स्ट्रक्चर मैं ऐड करवा दूंगा, स्ट्रक्चर उसमें मैं ले लूँगा, ठीक है। इस वाले में स्ट्रक्चर मैं आपको ले लूँगा, ठीक। हाँ ठीक है, मैं सुन लिया आपकी बात अनंत, स्ट्रक्चर इसमें मैं आपको करा दूंगा। तो यूट्यूब पे जो क्लासेस आपकी होती हैं वो छः बजे से होती हैं। बैचेज मैं आपको बता दे रहा हूँ, एक DFCCIL का बैच ऑलरेडी चल रहा है जिसकी क्लासेस होती हैं मॉर्निंग में डेली नौ बजे से ग्यारह बजे के बीच में। एक SSC JE का क्रैकर बैच चल रहा था ऑलरेडी, सिविल मास्टर बैच करके है, सिविल मास्टर बैच, जिसकी क्लासेस आपकी चलती हैं तीन बजे से पाँच बजे तक। ये दोनों बैचेज लाइव क्लासेस ऑलमोस्ट ये बैच खत्म होने वाले हैं, दो तीन सब्जेक्ट बचे हैं, इनको भी ज्वाइन जिनको करना हो ज्वाइन कर सकते हैं। ऑब्वियस सी बात है कि ये बैचेस खत्म हो चुके हैं, खत्म होने वाले हैं कगार पे, लास्ट में दो तीन सब्जेक्ट बचे हुए हैं। लेकिन यहाँ पे बात यह है कि इन बैचेस की वीडियोस वगैरह आप लोग देख सकते हो जो भी ज्वाइन करेगा, ठीक है। नहीं, कन्वर्ट कोई बैच नहीं हो पाता है फारूक, ये तो प्रॉब्लम है ही, ये तो मैंने आपको पहले ही बताया कि किसी दूसरे बैच को जब आप पूरा पढ़ लिए तब कन्वर्ट नहीं होता। अभी रिसेंट कोई परचेस करा है अभी तुरंत रिसेंटली, बिल्कुल दो से तीन दिन के अंदर, और उसको चेंज करना होता है किसी अपकमिंग बैच में, तो वो भले पॉसिबल होता है रिमेनिंग फ़ी पे करके, लेकिन इस तरीके से पॉसिबल नहीं होता है कि आपने एक बैच में पूरा कंप्लीट कर लिया और उसके बाद उसको महापैक में कन्वर्ट कराया जाए। और ये जितने भी बैचेज आपको जितना भी बताया ना बच्चे CIVIL ENGINEERING के, ये सारे के सारे बैचेज इंक्लूड होते हैं engineering Maha Pack में, और engineering Maha Pack पे इस समय आपको डबल वैलिडिटी मिल रही है, ठीक है। इस पे आपको डबल वैलिडिटी मिल रही है। जो डबल वैलिडिटी है, जैसे कि मान लो छः महीने का जो कोर्स है उस पर छः महीने एक्स्ट्रा वैलिडिटी, मतलब बारह महीने तक जो भी कोर्स आएंगे JE AE से रिलेटेड, वो सारे के सारे इस पैकेज में मिल जाएंगे engineering Maha Pack में। करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, परचेज करते समय बस आपको क्या करना है, इस कूपन कोड को यूज़ करना है, Y two nine three code, that's my code, ये मेरा कोड है, Y two nine three apply करते ही आपको इसमें वैलिडिटी भी डबल मिल जाएगी और उसी के साथ साथ सारे कोर्सेज की आपको एक्सेस भी मिल जाएगी, ठीक है। तो ये बैच जो है ये दो तारीख से स्टार्ट हो रहा है, इस बात को आप लोग ध्यान में रखिएगा। और दूसरी चीज़ कि ये valves वगैरह से क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे जाते हैं, एक बार इसको भी डिस्कस कर देता हूँ। अब यहाँ पे जैसे आपसे gate valve से कई बार क्वेश्चन क्या पूछे गए हैं कि समिट पॉइंट पे इनमें से कौन से वॉल्व को यूज करते हैं। ऑप्शन में आपको gate valve जो दिया रहेगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा, या फिर gate valve is used at, option दे देगा in between horizontal length, summit point, bottom point, at a point where pressure is very high, ठीक। तो आप क्या लगाओगे, समिट पॉइंट पे, या फिर समिट नहीं दिख रहा है तो वहां पे आप ढूंढिए, वहां पे आप ढूंढिए कि कोई ऐसा पॉइंट दिखाई दे रहा है कि जिसपे, जहां पे प्रेशर क्या हो रहा है, ऐसा पॉइंट आप लोग ढूंढो जिसपे प्रेशर बहुत कम हो रहा है, ऐसा कहीं दिया हुआ है क्या, लो प्रेशर जोन, तो वहां पे भी आप टिक कर सकते हो, ठीक है।
तो बिल्कुल यहाँ पे आप इस तरीके से कर सकते हो। बेटा ये यूट्यूब है, रामगढ़ 1993, ये यूट्यूब है। यहाँ पे आपको ऑप्शंस बिल्कुल आपको मिलते हैं कि आप स्पीड तेज़ धीमे सब कर लो, लेकिन यहाँ पे कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो बिल्कुल अभी कॉलेज वाले हैं, यहाँ पे जो बिल्कुल अभी फर्स्ट ईयर में गए हैं, क्लासेस यहाँ पे जो यूट्यूब पे रखी जाती है थोड़ी सी स्पीड स्लो इसीलिए रखी जाती है ताकि आपके उन बच्चों को भी समझने में दिक्कत ना हो जो बिल्कुल अभी फर्स्ट ईयर में है। बाकी बैचेस में आप पढ़ोगे तो आपको खुद फील हो जाएगा कि किस तरीके से पढ़ाई जाती है और कितने समय में, डेढ़ घंटे में ही मैं लगभग ढाई घंटे का कंटेंट आपको दे देता हूँ प्रॉपर समझा के पूरे डिटेल में। वहाँ पे बकवास बातें और ये सब सारी चीज़ें नहीं करते हैं। सीरियस बच्चे जो पढ़ने वाले होते हैं नोट्स बनाते हैं और मैं पढ़ाता हूँ, बाकी बच्चों से आप पूछ ही सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल बेनिफिट होगा कुलदीप, ऑब्जेक्टिव लगाना बेनिफिट रहेगा, बिल्कुल हमेशा रहेगा। और JE एग्जामिनेशन का तो यही सिलेक्शन का एक मंत्र यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा जिसने ऑब्जेक्टिव लगाया उसने सिलेक्शन पाया। इस ऑब्जेक्टिव मंत्र को ज़रूर अपने याद रखिएगा अगर आप JE के एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करते हैं। चाहे कंसेप्ट, केवल कंसेप्ट कंसेप्ट पढ़ते रह जाओ, सारी चीज़ें पढ़ते रह जाओ, और आपको एक बार लास्ट में लग जाता है कि नहीं मैंने क्वेश्चंस नहीं लगाए, प्रैक्टिस नहीं किया, इस वजह से मैं पेपर को अटैम्प्ट नहीं कर पा रहा हूँ। पेपर में क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा होते हैं, इसलिए आपको सबको बोल रहा हूँ कि ज़रूर प्रैक्टिस करते रहिए, ज़रूर प्रैक्टिस करिए आप लोग, ठीक है। तो अब इन सबसे क्वेश्चंस इस टाइप से बनते हैं। नॉन रिटर्निंग वॉल या फिर फ्लो यूनिडायरेक्शनल किस वॉल में होगा ये पूछ लेगा आपसे, तो आपसे डायरेक्टली आपको टिक कर दोगे, सारे के सारे ऑप्शन आपको पता चल गया। चेक वॉल, रिफ्लक्स वॉल, इसी को रिफ्लक्स वॉल भी बोलते हैं। तो रिफ्लक्स चेक वॉल ऑप्शन में नहीं दिखाई दे रहा है तो रिफ्लक्स वॉल देख लो दिया है कि नहीं। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में बार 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 यहाँ से आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो दैट्स ऑल फॉर टुडे, ये आज के लिए सफिशिएंट है। जो भी बच्चे अभी देख रहे थे, पढ़ पढ़ रहे थे यहाँ पे, उन सबको बताऊंगा कि पढ़ाई अपनी इसी तरीके से कंटिन्यू रखिए, इसी तरीके से करते रहिए। जो भी कोई डाउट वगैरह आता है, जो सेशन वगैरह आपके डिमांड होते हैं, वो मैं ज़रूर लेके आता हूँ। अभी आपको आने वाले सेशन में मैं क्या कहूँगा, क्या कराऊँगा, उसके बारे में बता देता हूँ। यहाँ पे देखो मैंने बताया आपको यूपीपीसीएल, यूपीपीसीएल JE की वैकेंसी जो आई थी, बहुत बच्चों ने फॉर्म भी भरा है। इसका एक प्रीवियस ईयर का पेपर, प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चंस इसके मैं डिस्कस कराऊंगा कब, मंडे को, ठीक, मंडे को, मंडे यानी कि दो तारीख को ये आपको डिस्कस करा दूंगा, जो कि बच्चों ने बोला था। उसके बाद एक चीज़ और ध्यान आ रही है मुझे, बीपीएससी के बारे में भी बोला था, बीपीएससी AE के बारे में, इसके लिए भी डेट आपको बता दूंगा, ये भी मेरे दिमाग में है, ठीक है। ये दो चीज़ें आपने बिल्कुल बोली है। हिमाचल प्रदेश JE का सिलेबस, इसके लिए सिलेबस।
चलो इसके लिए सिलेबस डिस्कस कर देंगे। हालांकि सिलेबस तो आप लोग को यार ऑलरेडी मिल भी जाता है, लेकिन एक बार डिटेल में डिस्कस कर दूंगा, ठीक है। और मैराथन सेशन तो ज़रूर रखेंगे। सॉइल मैकेनिक्स का एक बार बोला है, मैं आप लोगों ने भी बोला है, तो उसको भी मैं डिस्कस कर दूंगा। तो ये सारी चीज़ें जो आप लोग बोलते हो उसी को मैं लेके आता हूँ सेशन में, और आपके लिए जो हेल्पफुल होंगे। ऐसा भी नहीं है। और एक बात और आपको समझनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कि यहाँ पे जो भी सेशन होते हैं, जैसे यूपीपीसीएल JE के एग्जामिनेशन अभी आपके अपकमिंग है, तो यूपीपीसीएल JE के एग्जामिनेशन के क्वेश्चंस अगर मैं डिस्कस करा रहा हूँ, अगर या कोई भी टीचर डिस्कस करा रहा है कहीं भी, तो ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना है कि ये क्वेश्चन जो है, इसके क्वेश्चन जो है आपके एसएससी JE के क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में नहीं आ सकते हैं, ठीक है। गुड इवनिंग प्रजापति जी, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ आपको, हाँ राजस्थान JE, राजस्थान JE प्रशांत बोल रहे हैं, चलो राजस्थान JE भी एक नोट कर लिया मैंने, राजस्थान JE। इनडिटर्मिनेसी, सब्जेक्ट के नाम मत बोलो अब पूरे के पूरे, अब कोई टॉपिक चलो ठीक है, लेकिन अब ऐसा मत बोलना कि सर सॉइल करा दो, सोम करा दो, हाईवे करा दो, इरिगेशन करा दो, सब के सब यूट्यूब पे करा दो, ठीक है। ऐसा नहीं पॉसिबल है। ऑलरेडी मैंने दो सब्जेक्ट करा रखे हैं आपको, कुछ कुछ पोर्शन उसके, एक तो सब्जेक्ट ऑलमोस्ट पूरा ही करा दिया है, ठीक है। तो मिलते हैं आप लोगों से फिर नेक्स्ट क्लासेस में, जब आपकी नेक्स्ट क्लासेस आपको बता चुका हूँ कि छः बजे से डेली क्लासेस होती हैं। मंडे को मिलते हैं आपको, यूपीपीसीएल JE का क्वेश्चंस कराऊंगा। और जो भी ये जो वॉल्स वगैरह जो पढ़े हो ना, इसको आप लोग ऐसा भी कर सकते हो कि कहीं एक शॉर्ट नोट्स बना के वो सारे पॉइंट्स जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको लिख सकते हो, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप लोग नोट कर सकते हो। बिल्कुल करा दूंगा अविनाश, ठीक है। अविनाश यूपीपीसीएल का तो, यूपी ट्रिपल एस सी JE का तो एक बार कराया ही था, और ऑलरेडी एक बार आप लोग बोलोगे तो डिस्कस करा दूंगा, ठीक है। चलो I think this is enough for today, मिलते हैं। और हाँ, जो भी बच्चे ज्वाइन करना चाहेंगे बैचेस को ज्वाइन कर लें। मंथ एंड पे आपको डबल वैलिडिटी मिल रही है अभी भी, तो ज़रूर ज्वाइन करिए। मैं तो कहूँगा कि ये engineering का महा पैक तो ज़रूर ज्वाइन करो, जिसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। सारे पैकेज, कोई कौन सा बैच आएगा कौन सा बैच गया उससे मतलब ही नहीं है। जितने भी बैच आएंगे JEE से रिलेटेड वो सब में एक्सेस मिलेगा, और प्राइस भी बहुत कम है इन सब की तुलना में, थोड़ा सा ही बस इंक्रीज़ है प्राइस, दो सौ, तीन सौ, चार सौ रुपये ज़्यादा है इसका। और इसमें भी आपको सारे बैचेस जो पीछे हो चुके हैं उनके भी एक्सेस मिल रहे हैं, तो किसी भी टीचर का वीडियो कोई सा भी देखना है आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। और ज्वाइन करने के लिए आपको कुछ नहीं, बस केवल Y two nine three code का यूज़ करिएगा, आपको सारे बेनिफिट्स मिल जाएंगे। Okay guys, thank you, thank you so much सभी को। बी सेफ, पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, ठीक है। Okay, thank you.